Hello students, welcome back to our YouTube channel the Rays Institute. Students, आज की इस video में हम अपने चैप्टर को आगे और डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि हमारा जो class 10th का HISTORY का जो चैप्टर चल रहा था the rise of nationalism in Europe, उसके हमने प्रीवियस दो वीडियोस में, दो लेक्चर्स में कुछ टॉपिक्स को कवर किया था। आज की इस video में हम उसी सीरीज़ में आगे के टॉपिक को कवर करने वाले हैं। प्रीवियस video में हम लोगों ने देखा था कि कैसे, अ, फ्रांस में, अ, रेवोल्यूशन आया, ठीक है, फ्रांस में रेवोल्यूशन आया तो किसकी वजह से आया, फिलोसफर्स की वजह से आया। फिलोसफर्स की जो आइडियोलॉजी थी तो उन्होंने क्या खुद से, अ, प्रॉमिस किया हुआ था कि हम पूरे यूरोप में क्या करेंगे, जैसे फ्रांस में हमने रेवोल्यूट किया है, रेवोल्यूशन लाया है, उसी तरीके से हम पूरे फ्रांस, अ, यूरोप में क्या करेंगे, अ, रेवोल्यूशन लाएँगे और धीरे-धीरे सभी को एक पूरे यूरोप को एक नेशन स्टेट में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक। तो अब बात तो ये थी कि अब हमारी आइडियोलॉजी तो उड़ के जाएगी नहीं, तो उसके लिए उन्होंने जैकोबिन क्लब्स, ठीक है, फ्रेंच आर्मीज को भेजना शुरू किया, जिसमें नेपोलियन का बहुत ही मेन रोल हुआ, ठीक। फिर धीरे-धीरे क्या हुआ कि फ्रांस को, फ्रांस में रूलिंग पार्टी के तौर पे, ठीक है, रूलिंग पार्टी नहीं, रूल्स करने के लिए, ठीक है, रूल करने के लिए क्या बनाए गए, आ, कुछ थ्री बॉडी मेंबर्स बनाए गए, ठीक है। अब उन मेंबर्स के बीच में आपस में कन्फ्लिक्ट होने लगा। नेपोलियन ने उन्हें हटा करके खुद क्या बन गया था, एक डिक्टेटर बन गया था। उसके डिक्टेटर बनने के बाद उसने जो पर्टिकुलर उस समय का प्रशासन था उसमें बहुत सी चेंजिंग की, जिसमें हम लोगों ने, अ, सिविल कोड 1804 को डिस्कस किया था, ठीक। तो प्रीवियस video में हमने इस तरीके के सारे जो भी डिस्कशंस थे हमारे स्टार्टिंग के, वो हम लोगों ने कंप्लीट किए हुए थे, ठीक है। तो ये हमारा प्रीवियस video था। जो बच्चे आज हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं, अगर उन्हें डिटेल में सारी चीज़ें जाननी है तो हमारी प्रीवियस video को देख सकते हैं, ठीक है। आज की video जो हमारी होने वाली है वो होने वाली है इसके आगे के टॉपिक, यानी सिविल कोड 1804 के बाद हम जो भी चीज़ें चेंज हुई थी, ठीक है, हमने उसमें देखा था कि, अ, नेपोलियन ने क्या-क्या चीज़ें चेंज की थी, ठीक है, अ, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम उस समय का चल रहा था उसमें जो चीज़ें चेंज की गई थी वो सिविल कोड 1804 के अंदर हम लोगों ने देख लिया था। आज जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो हमारे प्रीवियस टॉपिक से बिल्कुल अलग होने वाला है, ठीक है। बिल्कुल अब हमारा जो टॉपिक है वो बिल्कुल स्विच होने वाला है, स्विच होने वाला है तो हमारा जो टॉपिक है अब स्विच हो रहा है। अब हम उसको पहले समझते हैं, ठीक है। पहले से बता रहा हूँ टॉपिक स्विच होने वाला है, तो कनेक्ट करते हुए चलिएगा, ठीक। तो हमारा जो यहाँ पे टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है the making of nationalism in Europe, ठीक। The making of nationalism in Europe. यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा पूरा का पूरा टॉपिक एक पूरा का जो एक जो अभी तक का प्रीवियस video का एक जो सीरीज चली आ रही थी वो यहाँ पे ब्रेक हो रही है। कैसे ब्रेक हो रही है, हम लोगों ने वहाँ पे फ्लैशबैक देखा, ठीक है, एक तरीके से आप देखोगे तो फ्लैशबैक देखा जिसमें हम लोगों ने देखा कि फ्रांस में रेवोल्यूशन आया कैसे, ठीक है, चीज़ें चेंजिंग, अ, चेंज कैसे हुई। ठीक, अब यहाँ पे बात ये आ रही है कि फ्रांस में रेवोल्यूशन से पहले, ठीक है, उस समय की जो सोसाइटी थी वो कैसी हुआ करती थी। ठीक है, तो जो हमारा एक ब्रॉड टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है the making of nationalism in Europe, कि कैसे यूरोप में पूरे के पूरे यूरोप में नेशन स्टेट या नेशनलिज्म की फीलिंग कैसे इमर्ज होकर के आई और उस इमरजेंस से पहले की सोसाइटी कैसी हुआ करती थी, वो अब हमको यहाँ पर देखना है। तो ब्रॉड टॉपिक हमारा है the making of nationalism in Europe, उसके अंडर में अब हम यहाँ पे ये देखने वाले हैं कि यूरोप में नेशनलिज्म इमर्ज होने से पहले की जो सोसाइटी थी वो कैसी थी, कितनी डिफरेंसेस थी, ठीक है, वहाँ पे, अ, नेशनलिज्म को लाने में क्या-क्या कह सकते हो कि नेशनलिज्म आया कैसे, वो सारी चीज़ें अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो I hope जो मैं आपको समझाना चाहता था, जो स्विच हो रहा था टॉपिक, वो जो मैं आपको समझाना चाह रहा था वो आपको समझ में आ गया होगा कि अभी तक हमने फ्लैशबैक देखा, फ्रांस रेवोल्यूशन को देखा, क्या-क्या चेंजिंग आई फ्रांस में, कैसे चीज़ें, अ, फ्रांस से फैलना शुरू हुई नेशनलिज्म की फीलिंग, वो चीज़ें देखी। लेकिन पूरे यूरोप में कैसे वो फैली, ठीक है, उस पूरे यूरोप में फैलने से पहले उस समय की सोसाइटी कैसे हुआ करती थी, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने अब हमें इस टॉपिक में, इस, अ, पर्टिकुलर वीडियो में देखना। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहली चीज़ तो हम लोगों ने यहाँ पे एक चीज़ देखा था कि, अ, रेवोल्यूशन से पहले फ्रांस में नेशन स्टेट जैसा कुछ भी नहीं हुआ करता था। ठीक है, नेशन स्टेट जैसा कोई भी कंसेप्ट नहीं हुआ करता था, यानी कि जो लगभग मिड एटीन सेंचुरी के बाद, ठीक है, मिड एटीन सेंचुरी के बाद जो हम आज देख पाते हैं, इटली एक अलग नेशन कंट्री है, ठीक है, जर्मनी एक अलग नेशन कंट्री है, ये सारी चीज़ें देख पाते हैं। तो मिड एटीन सेंचुरी में ये ऐसा कुछ भी देखने को हमें नहीं मिलता था। उस समय केवल किंगडम्स होते थे, रीजन्स होते थे, जहाँ पे अलग-अलग, अ, कह सकते हो कि अंपायर्स हुआ करते, जहाँ पे अलग-अलग रूलर क्या करते थे, रूल करते थे, डोमिनेट करते थे। ठीक है, अब वहाँ पे जिस भी पर्टिकुलर जगह पे, जिस भी टेरिटरी पे वो लोग डोमिनेट करते थे, वहाँ पे बहुत ही डिफरेंस थे, मतलब कि कह सकते हैं कि कल्चर के बेस पे डिफरेंस था, लैंग्वेज के बेस पे डिफरेंस था, बहुत सारे डिफरेंसेस थे। तो वहाँ पे देख सकोगे तो जो कलेक्टिव आइडेंटिटी थी वो देखने को आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, तो उस समय की जो सोसाइटी हुआ करती थी, यहाँ पे हम सोसाइटी की बात कर रहे हैं, जो यूरोप में रेवोल्यूशन से पहले, फ्रांस रेवोल्यूशन के बाद पूरे यूरोप में जो रेवोल्यूशन फैला था, जो नेशनलिज्म की फीलिंग इमर्ज हो, इमर्ज होकर के आने लगी थी, उससे पहले की सोसाइटी कैसी थी। तो उस समय की सोसाइटी क्या थी कि वहाँ पे रीजन्स होते थे, रीजन्स में रूलर जो होता था वो डोमिनेट करता था। अब वहाँ के लोगों के बीच में बिल्कुल भी कलेक्टिव आइडेंटिटी होती ही नहीं थी। क्यों नहीं होती थी? तो कलेक्टिव आइडेंटिटी ना होने के पीछे का रीज़न ये था कि वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के लोग हुआ करते थे। ठीक है, कोई भी एक दूसरे से अपने आप को जुड़ा हुआ फील नहीं कर पाता था। ठीक, कैसे, जैसे आप समझ सकते हो एक तरीके से कि एक एग्जाम्पल ले सकते हैं आप कि मान लीजिए आप ट्रेवल कर रहे हो, ठीक है, ट्रेवल कर रहे हो ट्रेन पे, तो ट्रेन पे ट्रेवल करते हुए जब आप के सामने वाले सीट में बैठा हुआ इंसान अचानक से आपकी ही लैंग्वेज बोलने लगे, आपकी ही लैंग्वेज मतलब जैसे मान लीजिए आप बिहार के हो, ठीक है, तो वो बिहारी लैंग्वेज में कुछ आ, आ, बोलने लगे, फिर आ, आप भी कहो अरे आप बिहार से हैं क्या, ठीक है, धीरे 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 आप उससे कनेक्ट फील करने लगो, अरे मेरी आ, मैं जहाँ से हूँ वहाँ से ये भी है, मेरी लैंग्वेज बोले, तो आप कनेक्ट फील करने लगते हो उससे, ठीक, धीरे धीरे फिर बातचीत होने लगती है, भैया आप, हम थोड़ा सा बाहर जा रहे हैं, आप हमारा आ, सामान देखिएगा, भैया ठीक मैं सो रहा हूँ, आप मैं सो, तो एक कनेक्टिविटी आ जाती है, कनेक्टिविटी आने लगती है। लेकिन उस समय क्या था, जो उस समय फ्रांस की सोसाइटी थी जहाँ पे पर्टिकुलर एक रूलर डोमिनेट करता था, वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज के डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के लोग हुआ करते थे, जिसकी वजह से वो आपस में कनेक्ट फील नहीं कर पाते थे, ठीक है। तो उस समय की सोसाइटी इस तरीके की होती थी, इस वजह से वहाँ पे आप देखोगे तो किसी भी तरीके का जो नेशनलिज्म की फीलिंग थी, किसी भी तरीके की जो नेशन स्टेट की फीलिंग थी, वो नहीं आ रही थी, ठीक है। एक कारण तो ये हो गया अलग-अलग होना। दूसरा कारण ये था कि पर्टिकुलर जो रूलर हुआ करता था उस रूलर का भी कोई भरोसा नहीं था कब तक वो उस पर्टिकुलर टेरिटरी का राजा बना रहेगा। क्यों? क्योंकि पता चला आज वो सोया, सुबह किसी दूसरे राजा ने उस पर हमला कर दिया, दूसरे राजा ने हमला किया, उसको हरा करके अब उस राजा का वहां पे अधिकार हो गया, उस राजा का अधिकार हो गया, यानी जो पहले राज करता था उसको हटा दिया गया, फिर तीसरे राजा, तो इस तरीके से जो उसके उनके रूलर्स थे वो भी चेंज होते थे, जिसकी वजह से उनमें कोई भी आइडेंटिटी जैसी फीलिंग आती ही नहीं थी, कनेक्टिविटी की फीलिंग आती ही नहीं थी। उनका बस यही मानना होता था कि हम सभी एक राजा के अंडर में हैं, बस, इससे ज़्यादा कोई भी कनेक्टिविटी उनको फील नहीं होती थी, ठीक है। तो अब बात यह आती है कि सर आपको ऐसी सारी चीज़ें कैसे पता चल रही हैं, तो आपकी जो NCERT है उस NCERT में पर्टिकुलर ये सारी चीज़ें दी गई हैं, और उसी NCERT में आपको ये जो सारी बातें मैंने आपको बताई हैं इसी को बताते हुए एक एग्जाम्पल दिया गया है, और वो एग्जाम्पल है किसका, है आपका हैब्सबर्ग अंपायर का, ठीक है। हैब्सबर्ग अंपायर का पर्टिकुलर एक एग्जाम्पल लेकर के आपके NCERT ने सारी चीज़ें बताई हैं। चलिए उस एग्जाम्पल को देख लेते हैं। The example of Habsburg empire ruled over Austria Hungary, ठीक है। पूरा जो ऑस्ट्रिया रीजन था, जो हंगरी रीजन था, वहाँ पे उस समय यानी मिड एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे किसका राज हुआ करता था, किस एम्पायर का, कौन सा एम्पायर वहाँ पे राज करता था, तो हैब्सबर्ग एम्पायर वहाँ पे राज करता था, ठीक है। For example was a patchwork of many different region and peoples, ठीक है। वहाँ पे क्या था कि बहुत से different different regions, particular region and peoples जो थे वहाँ पे बहुत अलग अलग रीजन हुआ करते थे, और वहाँ पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट लोग भी हुआ करते थे उस पूरे ऑस्ट्रिया और हैम्सबर्ग जो पर्टिकुलर हंगरी का रीजन, हंगरी था उसमें, ठीक है, अलग अलग रीजन हुआ करते थे, अलग अलग वहाँ पे ऑटोनॉमस अंपायर्स हुआ करते थे, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी, और अलग अलग टाइप के लोग हुआ करते थे। It include the Alpine region, ठीक है, इसके साथ वहां पे क्या था, अल्पाइन रीजन भी इंक्लूडेड था। The Tyrols, Austria and Sudetenland as well as Bohemia, uh, where the aristocracy were predominantly German speaking, ठीक है। प्लस यहाँ पे जो भी आप देखोगे तो मैंने यहाँ अल्पाइन रीजन और कुछ रीजन्स के नाम लिए, जैसे, अ, Tyrol, Austria, uh, Sudetenland as well as Bohemia. ये इन सभी जगहों पे जो एरिस्टोक्रेसी क्लास थी वो जर्मन स्पीकिंग क्लास थी, ठीक है। एरिस्टोक्रेसी जो हुआ करती थी वो जर्मन स्पीकिंग करती थी। अब यहाँ आप देखिए लैंग्वेज डिफरेंट हो रही। अब जर्मन भाषा बोलने वाले जो थे वो जर्मनी से ज़्यादा कनेक्ट फील करेंगे क्योंकि लैंग्वेज सेम है, ठीक है, लैंग्वेज सेम है, कल्चर सेम होगा, तो वो क्या करेंगे, उससे ज़्यादा कनेक्ट फील करेंगे, ना कि आपके हैब्सबर्ग अंपायर से या हंगरी वाले रीजन, ठीक है, वो सारी चीज़ें हो गई। It also included the Italian speaking province of the Lombardy and Venetia. In Hungary half of the population spoke Magyar while the other half spoke a variety of, uh, dialects, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे भी वेराइट, uh, कई वेराइटीज़ की स्पीकिंग्स हो रही थी, ठीक है। जैसे कि, अ, जो ज़्यादा हा-, ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन थी, हाफ पॉपुलेशन जो थी वो मैग्यार, अ, पर्टिकुलर लैंग्वेज को स्पोक करती थी, ठीक, बोलती थी, और हाफ रीजन जो थी वो वेराइटी ऑफ डायलेक्ट्स, ठीक है, वेर-, अ, कई वेराइटीज़ की, अ, लैंग्वेजेस को वहाँ पे आधी जनता बोलती थी, ठीक है। In Galicia the aristocracy spoke Polish, ठीक है, जो, आ, अभी गलीसिया के जो एरिस्टोक्रेट्स थे वो क्या करते थे, पोलिश लैंग्वेज बोला करते थे। अब वो पोलिश लैंग्वेज बोलने वाले पोलैंड से जाना करेक्ट फील करेंगे क्योंकि पोलैंड में पोलिश लैंग्वेज बोली जाती है। तो लैंग्वेजेस डिफरेंस की वजह से देखो, देखेंगे तो अब यहाँ पे बहुत से डिफरेंसेस देखने को आपको मिल रहे हैं जिसकी वजह से कनेक्टिविटी नहीं मिल रही थी, और जिनसे कनेक्टिविटी मिलनी थी वो अलग-अलग जगहों पे मिल, अ, थे। यानी कि जब, अ, एक तरीके से जब रेवोल्यूशन आएगा, जब नेशनलिज्म की फीलिंग आएगी, तो ये जो पोलिश लैंग्वेज बोलने वाले थे वो किसकी तरफ ज़्यादा झुकेंगे, पोलैंड की तरफ ज़्यादा झुकेंगे, ठीक है, क्योंकि उनको यहाँ पे वो लोग नहीं मिलने वाले जो उनके साथ कनेक्ट हों, ठीक है, ये उन्हीं से कनेक्ट होंगे जिनसे इनकी लैंग्वेज मैच खा रही होगी, जिनसे इनका कल्चर मैच खा रहा होगा, ठीक है। और क्या है, beside these the, uh, these three dominant group there also lived within the boundaries of the empire a mass of subject peasant people, ठीक है। और वहाँ पे क्या था, तो जो ज़्यादातर लोग थे वहाँ पे सब पीजेंट पीपल हुआ करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो सिंपल सी बात थी कि यहाँ पे पर्टिकुलर से एग्जांपल से बताया गया कि उस समय का जो हैब्सबर्ग अंपायर था, जो पूरे ऑस्ट्रिया और हंगरी रीजन पे उसका कब्जा था, वहाँ पर क्या हो रहा था कि पर्टिकुलर अलग-अलग लैंग्वेज, अलग-अलग रीजन और अलग-अलग तरह की, अ, कल्चर की वजह से लोग वहाँ पे कनेक्ट फील नहीं कर पाते थे, ठीक है। बहुत सारा डिफरेंस था, यूनिटी नहीं थी, ठीक है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो नेशनलिज्म की फीलिंग थी, जो कनेक्टिविटी होती है, जो कनेक्ट, अ, कनेक्टिंग आइडेंटिटी होती है, वो आपको देखने को वहाँ पे कम मिलेगा, ठीक है। तो ये इतने डिफरेंस के बाद कैसे यूरोप में नेशनलिज्म की फीलिंग आई, कैसे लोगों के मन में नेशनलिज्म की फीलिंग इमर्ज होने लगी और लोगों ने अपने, आ, खुद को एक नेशन स्टेट में कन्वर्ट करना शुरू किया, वो चीज़ें अभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो सिंपल सा I hope जो हमें आपको जो डिफरेंस था इस एग्जाम्पल के थ्रू जो NCERT ने बताया और जो हम मैं आपको उसी को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा था वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। सिंपल सा क्या था कि जो आपका हैब्सबर्ग एम्पायर था, ठीक है, हैब्सबर्ग एम्पायर का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया गया। उस समय पर्टिकुलर मिड एटीन सेंचुरी के बी-, अ, में जो पर्टिकुलर उस समय, अ, नेशन स्टेट का कोई कंसेप्ट नहीं हुआ करता, उसको और उस समय की जो सोसाइटी तो सोसाइटी थी उसको एक्सप्लेन करने का यहाँ पे काम हुआ था कि हैब्सबर्ग एम्पायर था जो ऑस्ट्रिया और हंगरी जो, अ, पर्टिकुलर, अ, रीजन था वहाँ पे उसका कब्जा था पूरा का पूरा, ठीक है। अल्पा इंक्लूडेड अल्पाइन जो भी आपके रीजन्स थे, ठीक है, अल्पाइन रीजन्स थे, वहाँ पर भी उनका कब्जा था। वहाँ के लोग अलग-अलग जर कहीं पे जर्मनी स्प-, अ, स्पोकिंग, अ, एरिस्टोक्रेट क्लास थी, कहीं पर आपकी पर्टिकुलर पोलिश, अ, लैंग्वेज को बोलने वाली एरिस्टोक्रेट्स क्लास थी, ज़्यादातर वहाँ पे पीजेंट्स थे, ठीक है, उनकी अलग लैंग्वेज, उनका अलग कल्चर। तो इस अलग-अलग डिफरेंसेस की वजह से वहाँ पे पर्टिकुलर जो भी चीज़ें थी वो आप देखोगे तो कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलती थी। तो इतने डिफरेंस के बाद कनेक्टिविटी कैसे लाई गई, ठीक है, लोगों के मन में नेशनलिज्म की फीलिंग कैसे आई, नेशन स्टेट कैसे इमर्ज हुआ, धीरे-धीरे हम इसी टॉपिक, इसी पर्टिकुलर ब्रॉड टॉपिक के अंदर देखेंगे। तो यहाँ पे सिंपल सा जो सोसाइटी थी उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई थी। I hope यहाँ पे जो सोसाइटी के बारे में मैंने आपको बताने की कोशिश की, एक्सप्लेन करने की कोशिश की, वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपना जो अगला टॉपिक है इसी ब्रॉड टॉपिक के अंदर वो है हमारा the aristocracy and the middle class, ठीक है, न्यू मिडिल क्लास, ठीक है, the aristocracy and the new middle class. अब बहुत से बच्चों के मन में होगा कि सर बार बार आप एरिस्टोक्रेसी एरिस्टोक्रेसी कर रहे हैं, ये एरिस्टोक्रेसी है क्या? तो सिंपल सा समझ लीजिए, एरिस्टोक्रेसी का मतलब क्या है, एक तरीके का प्रशासनिक वर्ग। एरिस्टोक्रेसी का मतलब क्या है कि वो लोग जो पर्टिकुलर उस समय के रूलर्स थे, जो डोमिनेंट्स, अ, लोग, अ, थे, जो डोमिनेंट वहाँ के जो रूलर थे, जो राजा महाराजा थे, ठीक है, सिंपल वर्ड में बात की जाए तो जो राजा महाराजा थे वो और उनसे रिलेटेड जो उनके रिलेटिव्स थे, ठीक है, उन्हीं को एरिस्टोक्रेसी क्लास कहा जाता था या एरिस्टोक्रेट्स कहा जाता था, ठीक है। जो राजा राज करता था और उससे संबंधित जो भी रिलेटिव्स थे, जो संबंधी थे, उन्हीं को एरिस्टोक्रेट्स या एरिस्टोक्रेसी क्लास कही जा-, कहा जाता था, ठीक है। और द न्यू मिडिल क्लास, तो द न्यू मिडिल क्लास का मतलब क्या है कि एक ऐसी क्लास जो ना तो बहुत ज़्यादा अमीर थी ना बहुत ज़्यादा गरीब थी, मिड में। जैसे आज के समय में देखा जाए तो हम लोग, ठीक है, कहा जाता है ना हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, यानी कि ना तो हम बहुत रईस हैं ना बहुत गरीब है, मतलब कि एक ऐसे, अ, पर्टिकुलर सिचुएशन में है कि हाँ गुजारा हो जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा, अ, कह सकते हो कि पुअर पीज, अ, पुअर लोगों की तरीके बहुत ज़्यादा हमें स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता उनके कंपैरिजन में, वो सारी चीज़ें, ठीक। तो फिलहाल तो मिडिल क्लास फैमिली बहुत <laughs> स्ट्रगल करती है, लेकिन एक एग्जांपल के तौर पे लिख-, लिया जाए तो जो पुअर पीपल हैं उनसे थोड़ा सा कम स्ट्रगल होता है उनका। तो उसी तरीके से द न्यू मिडिल क्लास थी, वो ऐसी क्लास थी जो एरिस्टोक्रेट से डाउन पर लेकिन पीजेंट से थोड़ा सा अप पर हुआ करती थी। वो क्लास जो थी वो आपकी दी न्यू मिडिल क्लास थी। जैसा कि हम लोगों ने क्लास 9th में कैसे न्यू मिडिल क्लास ग्रो की थी वो हम लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं, ठीक है, कि जो हमारा थर्ड स्टेट था, थर्ड स्टेट के जो पीजेंट्स थे उन पीजेंट्स में भी कुछ ऐसे पीजेंट्स थे जिनके पास खुद की लैंड थी, ठीक है, वही धीरे धीरे उन्होंने इंडस्ट्रीज लगाना शुरू किया, टेक्सटाइल सेल करना शुरू किया, धीरे धीरे उनके पास पैसा आया, पैसे से उन्होंने अपने आप को एजुकेट किया, अपने आप को क्या कह सकते हो कि अपने आने वाली पीढ़ी को एजुकेट किया, धीरे धीरे उनके अंदर, अ, कह सकते हो कि, अ, चीज़ें सोचने समझने की, अ, अ, कह सकते हो क्षमता बढ़ी, और फिर उन्होंने जो एरिस्टोक्रेट क्लास थी उसको कह, कह सकते हो कि अपोज करना शुरू कर दिया था, ठीक। तो वही न्यू मिडिल क्लास की बात की जा रही है। आपने क्लास 9th में मिडिल क्लास की बात की थी, वही सेम न्यू मिडिल क्लास की बात हम यहाँ पर भी करेंगे, ठीक। तो उस न्यू मिडिल क्लास को समझने से पहले हम पहले किसको समझते हैं, एरिस्टोक्रेट्स को समझते हैं। आई होप एरिस्टोक्रेट्स कौन है, न्यू मिडिल क्लास या जो मिडिल क्लास है वो क्या है, वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्रिस्टल क्लियर होगा सारी चीज़ें। तो चलिए एरिस्टोक्रेट्स को समझते हैं। तो जो एरिस्टोक्रेट्स थे उस समय के, ठीक है, तो उनका जो पर्टिकुलर चीज़ें थी वो अब हम यहाँ पे देखेंगे जो हमारी NCERT में मेंशन्ड है, ठीक है। Specially the politically a landed aristocracy was the dominant class on the continent. जो पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट था वहाँ पे जो एरिस्टोक्रेट्स थे वो उनका कह सकते हो सोशली, मतलब कह सकते हो सामाजिक और राजनीतिक तौर पे बहुत ही बोलबाला हुआ करता। जो एरिस्टोक्रेसी थी, जैसे हम लोगों ने पढ़ा हुआ था कि जो एरिस्टोक्रेट्स थे क्लास 9 में, उनको बाय बर्थ प्रिविलेजेस मिले हुए थे। पहली चीज़ तो उन्हें टैक्स से भी रिलीफ था, प्लस वो किसी पर भी टैक्सेस लगा सकते थे, टैक्सेस वसूल सकते थे, वो सारी चीज़ें थी, ठीक। तो यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि वो बहुत ही पावर में थे, पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट में जो डोमिनेंट क्लास हुआ करती थी, जो एरिस्टोक्रेसी क्लास हुआ करती थी, उस वो काफ़ी पावर में हुआ करती थी, चाहे अगर उसको पॉलिटिकली देखा जाए तो भी, सोशली देखा जाए तो भी। The member of this class were united by a common way of life that cut across region division, ठीक है। होने को तो क्या था कि एरिस्टोक्रेट्स क्लास जो थी वो अलग-अलग रीजन में कल-, अ, अलग-अलग थी, ठीक है। मतलब कि फ्रांस में अर-, अलग एरिस्टोक्रेसी थी, जर्मनी में अलग थी, ठीक है। नाम तो अभी मैं ले रहा हूँ, पहले उस समय क्या, क्या था, नेशन नहीं हुआ करता था, ठीक। तो फ्रांस में अलग एरिस्टोक्रेसी थी, जर्मनी में अलग थी, ठीक है, पर्टिकुलर आपका ब्रिटेन में अलग थी। तो वहाँ पे अलग-अलग, अ, रीजन्स में अलग-अलग एरिस्टोक्रेसी क्लास तो हुआ करती थी, लेकिन वो दो सभी लोग अपने आप को एक कॉमन यूनिटी के साथ, एक कॉमन आइडेंटिटी के साथ क्या करते थे, जोड़े हुए रखते थे। जैसे कि कह सकते हो एग्जाम्पल के तौर पे कि होने को तो, अ, हम सभी, अ, कह सकते हो कि अलग-अलग जगहों पर रहते हैं, ठीक है, हम लोग अलग-अलग स्टेट में रहते हैं, लेकिन अगर एक बात आती है एक कनेक्टिविटी की तो हम सभी कहते हैं कि हम सभी भारतवासी हैं, ठीक है, हम सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक। तो उसी समय एक एग्जाम्पल के तौर पे आप ले सकते हो, जो समय का एरिस्टोक्रेट क्लास थी वो एरिस्टो क्रेट क्लास अलग-अलग रीजन में रहती तो थी, लेकिन वो सभी की सभी अपने आप को एक दूसरे से जोड़े हुए रखती थी, ठीक। और क्या था, they owned estate is the countryside and also town houses, ठीक है। अब इनका ओन स्टेट था, यानी कह सकते हो कि कंट्री साइड यानी गांव में भी देखोगे तो टाउन साइड में भी देखोगे तो इनके फार्म हाउसेस हुआ करते थे, लैंड्स हुआ करती थी, ठीक है। जिन, ये सारी चीज़ें आप देखोगे तो बहुत ही पावर में थे, ठीक है, इकोनॉमिकली बहुत भी पावरफुल थे। कंट्री साइड यानी गांव एरिया, टाउन साइड देखो तो कंट्री साइड में इनकी बड़ी बड़ी ज़मीनें हुआ करती थी, जहाँ पे यह जो पीजेंट्स थे उनसे क्या करते थे, खेती कराते थे, उनसे टैक्सेस लिया करते थे। टाउन्स वगैरह में देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर क्या होता था, उनके बड़े बड़े फार्म हाउसेस हुआ करते थे, ठीक है। तो इकोनॉमिकली आप देखोगे तो ये बहुत ही पावरफुल थे। और क्या सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, they spoke French for purpose of diplomacy and high and in the high society, ठीक है। अब ये क्या करते थे, अपने आप को कनेक्ट करने के जितने भी एरिस्टोक्रेट्स थे वो सबके सब क्या बोलते थे, आपकी जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसको बोलना पसंद करते थे, जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसको स्पोक करते थे, ठीक है, वो बोलते थे, ठीक है। Their families were often connected by ties of marriage. फिर क्या था कि ये लोग एक दूसरे को कनेक्ट करने के, देखिए हम लोग यहाँ पे क्या था कि लोगों को एक दूसरे, जो एरिस्टोक्रेट्स थे वो जुड़, एक दूसरे को जोड़े रखने के लिए और एक दूसरे को एक जुट दिखाने के लिए क्या करते थे, एक आपस में जो शादी विवाह होता था उसको भी ये कराते थे कि पर्टिकुलर इस वहाँ पे ये होता था कि हमारी सोसाइटी का होना चाहिए, ठीक है, हमारी सोसाइटी का है, हमारा, हमारे स्टेटस जैसा है उसका भी स्टेटस सेम है। तो ये क्या होता था उस समय तो कास्ट सिस्टम नहीं हुआ करता, वहाँ पे स्टेटस देखा जाता था, स्टेटस देखा जाता था, स्टेटस के हिसाब से क्या किया जाता था, एक एरिस्टोक्रेट दूसरे एरिस्टोक्रेट्स के साथ क्या करता था, शादी विवाह जो मैरिज वगैरह होती थी उसमें भी एक दूसरे को जोड़ा हुआ रखता था, जिससे ये अपने आप को यूनिटी दिखा सके, अपने आप को जुड़ा हुआ दिखा सके। This powerful aristocracy was however numerically, uh, numerically a small group. देखा जाए तो जो एरिस्टोक्रेट क्लास थी उसको अगर नंबर फॉर्म पे देखा जाए, न्यूमेरिक फॉर्म पे देखा जाए तो ये बहुत ही एक छोटा सा ग्रुप था, ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ा ग्रुप नहीं था। देखा जाओगे तो गरीब लोग बहुत होते थे, लेकिन जो पर्टिकुलर उन गरीबों पे डोमिनेट करने वाले थे वो बहुत कम होते थे, ठीक है, यानी जो पैसे से पावरफुल लोग होते थे वो मुट्ठी भर होते थे, लेकिन जिनके ऊपर डोमिनेट करते थे वो बहुत बड़े फॉर्म पे होते थे। वहीं पर यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि अगर देखा जाए तो जो पर्टिकुलर एरिस्टोक्रेट क्लास थी वो देखने में बहुत ही स्मॉल ग्रुप थी, ठीक है, बहुत ही छोटी थी, ठीक है। तो the majority of the population was made up of the peasantry, ठीक है, और जो मेजॉर, जो कह सकते हो कि मेजॉरिटी में लोग थे वो पीजेंट्स लोग थे, जो गरीब जनता थी, जो किसान थे, वही क्या थे वो आपको देखने को मिलेगा काफ़ी मेजॉरिटी में थे, ठीक है। To the west the bulk of the land was formed by the tenants and small owners, ठीक है। अब जो पीजेंट्री थे वो बहुत ज़्यादा थे, तो अब यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि यूरोप का जो वेस्टर्न पार्ट था, ठीक है, वेस्टर्न पार्ट के जो पीजेंट्स थे उन वो पीजेंट्स बहुत ही मतलब कह सकते हैं उनकी स्थिति बहुत ज़्यादा खराब नहीं थी। कैसे खराब नहीं थी का मतलब क्या है कि जो उस समय के वेस्टर्न के पीजेंट्स थे उनका खुद का भले ही छोटी खे-, छोटे, अ, लैंड थे लेकिन खुद की लैंड थी, ठीक है, वहाँ पे। तो ये दिखाया था to the west the bulk of the land was formed by tenants and small owners, ठीक है, वहाँ पे जो बल्क में जो लैंड हुआ करती थी उसको टेनेंट्स या जो स्मॉल फार्मर्स थे उन्हीं के कंट्रोल में थी, उन्हीं की थी, ठीक है, जो वेस्टर्न पार्ट था। While the Eastern and Central Europe, Europe, the pattern of the land holding was char-, characterized by vast estate which were cultivated by serf, ठीक है। सर्फडम बताया था हम लोगों ने, जब नेपोलियन ने क्या कर दिया था, सर्फडम हटा दिया था। सर्फडम मतलब कह सकते हो कि बंधुआ मजदूरों के तरीके काम करना, जमींदार उनसे, म-, उनको बांध करके क्या कराता था, काम बांध करके करने का मतलब क्या है कि उनको किसी भी तरीके की फ्रीडम नहीं थी, उनको केवल काम करना था, प्लस टैक्स भी पे करना था, वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो क्या था कि आप देखोगे तो यूरोप का जो वेस्टर्न पार्ट था वो वेस्टर्न पार्ट काफ़ी, अ, सही था। काफ़ी सही का मतलब क्या है कि वहाँ के जो भी पर्टिकुलर जो पीजेंट्स थे, जो, अ, पर्टिकुलर जो किसान थे, उनके पास खुद की ज़मीन थी, ज़्यादातर ज़मीन टेनेंट्स के पास थी, और जो स्मॉल ओनर्स थे वो क्या करते थे, पर्टिकुलर अपने आप को वहाँ की ज़मीनों पे उनका कब्जा था और वही खेती वगैरह करते थे। लेकिन वहीं पे अगर आप सेंटर, सेंट्रल यूरोप की बात करोगे और ईस्टर्न यूरोप की बात करोगे तो वहाँ पर सर्फडम जैसी सिचुएशन थी, वहाँ पे किसानों की जो स्थिति थी वो बहुत ही खराब थी, बहुत ही भयावह थी, वो बहुत ही ज़्यादा दबे हुए थे, ठीक है, वो सारी चीज़ें दिखाई जा रही थी सर्फडम की थी। तो यहाँ आप दिखा, इसी वजह से आप देखोगे तो वेस्टर्न पार्ट से ही क्या हुआ है, जो पर्टिकुलर जो रेवोल्यूशन है वो लगातार आया है, ठीक है। फ्रे-, फ्रेंच, अ, जो आप वेस्टर्न पार्ट की बात की जाए तो आपका वहाँ पे फ्रांस है, ब्रिटेन है, तो आप देखोगे तो ब्रिटेन और फ्रांस वहाँ पे रेवोल्यूशन बहुत तेज़ी से आया। क्यों रेवोल्यूशन बहुत तेज़ी से आया? क्योंकि वहाँ पे पर्टिकुलर जो पीजेंट्स थे वो पूरी तरीके से क्या थे, खुद, अ, सेल्फ डिपेंडेंट थे। सेल्फ डिपेंडेंट का एक, एक, अ, सही वर्ड नहीं होगा, कह सकते हैं कि आप वो, उनके पास, मैं वो कह सकते हो किसी के बहुत ज़्यादा बंदिश में नहीं थे, उनके पास खुद की ज़मीन थी, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीनें उनके पास थी, तो वो खुद से सारा जो कह सकते हो कि किसानी थी उन, उससे जो पैसे थे उन्हीं के पास आ रहे थे, ठीक है, जो टैक्सेस वगैरह पे करना था वो पे करते थे, लेकिन कह सकते हो कि वो सर्फडम जैसी सिचुएशन में फंसे हुए नहीं थे, ठीक है। थोड़ा सा उन सेंटर और ईस्टर्न यूरोप से अच्छी स्थिति वेस्टर्न यूरोप के, अ, पीजेंट्स की थी, ठीक है, यहाँ पे ये समझाने की बात की। तो ये कुल मिला के जो था ये एरिस्टोक्रेट क्लास की बात की गई। क्या था एरिस्टोक्रेट क्लास की बात में? तो एरिस्टोक्रेट्स क्या करते थे, अपने आप को एक कनेक्ट करने के लिए क्या करते थे, फ्रेंच लैंग्वेज बोलते थे, आपस में शादियों के थ्रू आप एक दूसरे को जोड़ा हुआ, अ, क्या कह सकते हो कि, अ, फील करते थे, ठीक है, जोड़ते थे एक दूसरे को। प्लस इनकी कंट्री साइड और टाउन साइड्स में भी क्या थे, बड़ी-बड़ी ज़मीनें थी, ठीक है, फार्म हाउसेस थे, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी। प्लस इकोनॉमिकली और सोशली ये काफ़ी पावरफुल थे, ठीक है। देखा जाए तो मेजॉरिटी में ये नहीं थे, ठीक है, माइनॉरिटी में थे, बहुत ही कम था, बहुत ही स्मॉल ग्रुप था। मेजॉरिटी में देखोगे आप तो पीजेंट्स का ग्रुप था, लेकिन वेस्टर्न साइड, अब पीजेंट्स में भी था कि कई कैटेगरी थी। वेस्टर्न साइड के पीजेंट्स जो थे उनकी जो सिचुएशन थी, जो स्थिति थी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन सेंटर और ईस्टर्न यूरोप के जो पीजेंट्स थे उनकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। तो ये क्या था कि जो एरिस्टोक्रेट्स थे उनकी सिचुएशंस को यहाँ पे आपको दिखाया गया है, ठीक।
अब बात आती है दी न्यू मिडिल क्लास की। आई होप एरिस्टोक्रेट्स जो मैं क्लास थी उसके बारे में जो आपको मैं समझाना चाह रहा था वो आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, तो जब न्यू मिडिल क्लास की बात की जाए तो न्यू मिडिल क्लास कहाँ से इमर्ज होकर के आई, ठीक है, कैसे इसने एक इंपॉर्टेंट रोल, देखिए जो फ्रांस रेवोल्यूशन था, जो पूरे यूरोप पे रेवोल्यूशन आया, उसमें जो मिडिल क्लास थी उसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तो अभी हम यहाँ पे मिडिल क्लास कैसे आई, कहाँ से आई, उसको समझते हैं। तो जैसा कि क्लास 9th में हम लोगों ने पढ़ा है कि जो मिडिल क्लास थी वो थर्ड स्टेट में भी जो कह सकते हैं कि जो ऐसे पीजेंट्स थे जिनके पास खुद की ज़मीनें थीं, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा गरीब नहीं थे, उनको किसी के कंट्रोल में नहीं थे, वही क्या हुआ था धीरे धीरे इमर्ज होकर के आते गए और वो मिडिल क्लास में कन्वर्ट होते गए। ठीक, तो देखा जाए तो आपको इसी सारी बात को फिर से एक्सप्लेन करके एनसीईआरटी में दिया गया है, चलिए उनको देखते हैं। In western and, uh, in western and the part of central Europe, Europe the growth of industry, uh, production and trade meant the growth of towns and the emergence of the commercial classes। ठीक है, अभी जो न्यू मिडिल क्लास थी, जैसा कि मैंने बताया था कि जो आपका वेस्टर्न पार्ट का है यूरोप का, जो ठीक है, वहाँ पे क्या था कि जो पीजेंट्स थे उनकी सिचुएशन काफ़ी अच्छी थी। जब सिचुएशन अच्छी थी तो वो क्या करेंगे, इंडस्ट्रीज़ लगाएंगे। इंडस्ट्रीज़ लगाएंगे तो क्या होगा कि अब जाहिर सी बात है इंडस्ट्री लगेगा, इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग होगी। अब मैन्युफैक्चरिंग होगी तो जितनी भी चीज़ें मैन्युफैक्चर हो रही हैं वो केवल और केवल खुद के ही, अ, कंजम्पशन के लिए तो होंगी नहीं, जाहिर सी बात है उसको आप क्या करोगे, सेल करोगे। जब आप उसको सेल करोगे तो सेल करोगे तो पैसा आएगा, वो पैसा का सॉरी वो पैसा कहाँ जाएगा, वो पैसा आपकी जेब में जाएगा। जब आपकी जेब में पैसा जाएगा तो आप क्या करोगे, पैसे, जब पैसे आते हैं तो क्या होता है कि पर्टिकुलर सब कुछ आने लगता है। कहा जाता है ना कि पैसा है तो सब कुछ है। तो जब पैसा आएगा तो वो क्या करेंगे, अपना स्टेटस मेंटेन रखने की बात करेंगे। धीरे धीरे उस पर्टिकुलर जगह पे जहाँ पे ये इंडस्ट्री इमर्ज होकर के आ रही है वहाँ के लोगों का जो लिविंग, जो लाइवलीहुड है वो अच्छा होता जाएगा, जो एक रहने, रहने और सहने का जो तरीका है वो भी कन्वर्ट, चेंज होता रहेगा। ठीक, लोग अपना एक स्टेटस मेंटेन करके चलने लगेंगे, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो in western the part of central Europe the growth of industry production and trade meant the growth of towns and emergence of the commercial class. ठीक है, जैसे जैसे इंडस्ट्रीज बढ़ने लगी तो वहां पे क्या होने लगा कि प्रोडक्शन बढ़ा। अब क्या हो रहा था, जो कंट्री साइड था इंडस्ट्री की वजह से वो टाउन में कन्वर्ट होने लगा। ठीक है, इमरजेंस होने लगा किसका, टाउन का। जब टाउन का इमरजेंस होने लगा तो अब वहां पे क्या हुआ, एक कॉमर्शियल क्लास इमर्ज होकर के आती। कॉमर्शियल क्लास का मतलब क्या है, एक व्यापारिक वर्ग वहां पे क्या होता है, इमर्ज होकर के आता है। क्योंकि जाहिर सी बात है जो इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं, जो पैसा लगा रहे हैं, जो इंडस्ट्रीज को से बने जो प्रोडक्ट्स हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह बेच रहे हैं, भेज रहे हैं, वो क्या होंगे, अब पैसे वाले होते जाएंगे। तो एक जैसे जैसे क्या हुआ कि वेस्टर्न पार्ट में इंडस्ट्रीज आई तो उस इंडस्ट्रीज से क्या हुआ, एक कॉमर्शियल क्लास इमर्ज होकर के आने लगी और उन्हीं की वजह से क्या हुआ, जो कंट्री साइड था, जो गांव एरिया था जहाँ पे इंडस्ट्री लगाई गई थी, वो धीरे धीरे क्या होने लगी, टाउन्स में कन्वर्ट होने लगी। एक सीधी सी बात, अगर आप सिंपल सी बात आप लेकर के चलोगे कि आप अभी बहुत गरीब हो लेकिन अचानक से आपको गवर्नमेंट जॉब लग जाए, गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी तो आप अपने उस इनकम के हिसाब से अपने आप को मेंटेन रखना शुरू करोगे, ठीक है। अच्छा अच्छा पहनोगे, जब अच्छा, क्या करोगे, एक अच्छे अच्छे जगहों पे जाओगे, खाओगे, ठीक है, एक स्टेटस मेंटेन होना, अ, करोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपकी सोसाइटी चेंज हो गई। तो जैसे जैसे इंडस्ट्रीज आने लगी तो इंडस्ट्रीज आने से लोगों को काम मिलने लगा, काम मिलने लगा तो पैसा आने लगा, पैसा आने लगा तो उन्होंने खुद पे खर्च करना शुरू किया। और जब उन्होंने खुद पे खर्च करना शुरू किया तो उनका जो पर्टिकुलर, अ, स्टेटस था वो भी अपडेट होने लगा। अब धीरे धीरे वो क्या होने लगे, एक कॉमर्शियल क्लास में इमर्ज होकर के आने लगे, ठीक। I hope बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक, ठीक है। तो यहाँ तक आपको बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि कैसे कॉमर-, एक कॉमर्शियल क्लास, ठीक है, सब ये जो जितनी भी क्लासेस मैं बोल रहा हूँ सब मिडिल क्लास के अंडर में आएंगे, ठीक है। जो कॉमर्शियल क्लास थी, जो एक व्यापारिक वर्ग था, वो कैसे इमर्ज होकर के आया, ये चीज़ हमने देख लिया। तो अब यहाँ पे देखिए, जो commercial class who existence was based on the production for the market, ठीक है। जो ये कॉमर्शियल क्लास इमर्ज होकर के आ रही थी पूरी तरीके से किस पे बेस्ड थी, मार्केट पे बेस्ड थी, यानी कि एक मार्केट जितनी ज़्यादा फ्री होगी उतना ही ये अपने आप को ग्रोथ करा पाएंगे, उतने ज़्यादा ये इमर्ज हो पाएंगे, ठीक। I hope यहाँ तक बात आपको क्लियर हो गई होगी। आगे क्या लिखा हुआ है आपका कि England in the second half of the eighteen century, ठीक है, uh, industry, uh, industrialization began in England in the second half of the 18th century, but in France and part of German states it occurred only during the 19th century. In its wake, new social group came to being, a working class population and middle classes made up of industrialists, businessmen, uh, professionals, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, अब आप देखोगे कि जैसे जैसे इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, यहाँ पे क्या होने लगा कि इंडस्ट्रियलिस्ट इमर्ज होकर के आने लगी, तो इंडस्ट्री इमर्ज होकर आने लगी तो एक नया ग्रुप इमर्ज होकर के आने लगा, ठीक। इंडस्ट्रीज वगैरह जब आने लगी तो उनसे एक नया ग्रुप इमर्ज होकर आने लगा। कैसा ग्रुप? इंडस्ट्रियलिस्ट, ठीक है, जो इंडस्ट्रीज वगैरह को लगाएंगे उनका एक नया ग्रुप आने लगा कि वो हर जगह पे इंडस्ट्रीज वगैरह लगाएंगे, ठीक है। बिजनेसमैन का आने लगा, उन पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स को खरीद करके वो बिजनेस करेंगे, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पे सेल करेंगे, तो बिजनेसमैन का। प्लस अब आप क्या करोगे, पर्टिकुलर मशीनरीज लगा रहे हो, उन मशीनरीज को, अ, बनाने वाला, ठीक, कभी मशीन वगैरह है खराब तो होंगी, उनको बनाने का काम, ठीक है, उनको चलाने का काम, पर्टिकुलर इन तरीके के जो प्रोफेशनल्स काम है उन कामों को करने के लिए भी जो प्रोफेशनल्स का एक ग्रुप था वो भी इमर्ज होकर के आने लगा, ठीक है। ये सारी चीजें दिखाई बताई गई हैं आपका। In central and eastern Europe these group were smaller in number, ठीक है, टिल लेट नाइनटीन सेंचुरी, ठीक है। Uh, it was among the educated liberal middle classes the ideas of nation, uh, nation unity following the abolition of the aristocrats privileges gained popularity. अब यहाँ पे क्या था समझिए, सिंपल सी बात, सिंपल लैंग्वेज उसको समझते हैं। क्या होने लगा धीरे धीरे, अ, ये क्लासेस इमर्ज होकर के आने लगी, मिडिल क्लास इमर्ज होकर के आने लगी। ठीक, कैसे आई वो हम लोगों ने देख-, डिस्कस कर लिया है। हुआ क्या कि देखा जाए तो स्टार्टिंग में ये बहुत ही स्मॉल नंबर में थी, ठीक है, बहुत ही क्या थे, स्मॉल नंबर में थे, ठीक, लगभग कब, नाइनटीन सेंचुरी तक। धीरे धीरे क्या होने लगा, ये इंक्रीज होने लगे, ठीक है, ग्रोथ करने लगे। जब ग्रोथ करने लगे तो ये एजुकेटेड होने लगे, ठीक है, इनका अपनी एक आइडियोलॉजी आने लगी जिसको लिबरलिज्म कहा जाता है, ठीक है। जो मिडिल क्लास, अ, की जो आइडियोलॉजी थी उसको लिबरलिज्म कहा जाता है, ठीक है। वो जो लिबरल आइडियोलॉजी थी वो क्या थी, वो लिबरल आइडियोलॉजी के अंदर सिंपल सा था, ये था कि मार्केट को बिल्कुल पूरी तरीके से फ्री किया जाए, क्योंकि वो जो मिडिल क्लास इमर्ज होकर के आ रही थी वो किस पे बेस्ड थी, मार्केट पे बेस्ड थी। अगर मार्केट में रिस्ट्रिक्शंस आ जाएंगे तो ये जहां पे थे फिर से वहीं पे पहुंच जाएंगे, यानी गरीब पुअर पीजेंट्स थे फिर से पुअर पीजेंट्स हो जाएंगे। जो ये धीरे धीरे इमर्ज होकर के मिडिल क्लास बने हुए हैं ये फिर से धड़ाम से गिर जाएंगे। तो इनकी सबसे पहली मांग थी कि ये जो मार्केट होनी चाहिए वो पूरी तरीके से फ्री होनी चाहिए, ठीक। तो अब ये सब चीज़ें आएगी कैसे, जब इनको ये एजुकेट हो जाएंगे, ठीक है। तो इन्होंने जो इनको पैसे आ रहे थे, जो ये पैसे कमा रहे थे, तो ये एजुकेट होने लगे, फिलोसफर्स की आइडियोलॉजी इनको समझ में आने लगी। उन आइडियोलॉजीज के थ्रू इन्होंने क्या किया, एरिस्टोक्रेट्स को अपोज करना शुरू किया, अपोज करना शुरू किया, ठीक। अब इन्होंने मांग की कि आपको जो बाय बर्थ प्रिविलेजेस मिले हैं हम उसका क्या करते हैं, विरोध करते हैं, ठीक, हम आपके जो बाय बर्थ प्रिविलेजेस है उसको नहीं मानेंगे, और प्लस मार्केट पे जो बिना मतलब के आपने क्या किए हैं, बंदिशें लगाई हैं, उसको आप हटाइए, हमको फ्री मार्केट चाहिए। तो इस तरीके से आप देखोगे तो जो मिडिल क्लास है, जो न्यू मिडिल क्लास है, वो ऐसे इमर्ज होकर के आई। कैसे इमर्ज होकर आई, हमने सिंपल सा देखा है कि जो थर्ड स्टेट class 10th ninth में देखा था, जो थर्ड स्टेट के लोग थे उसमें बहुत से ऐसे लोग थे जो क्या कहते, जिन जो पीजेंट्स थे उनके पास खुद की ज़मीनें हुआ करती, जैसे कि वेस्टर्न और वेस्टर्न यूरोप में हम लोगों ने देखा। तो उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे इंडस्ट्रीज़ वगैरह लगाई, इंडस्ट्रीज़ से उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग की, मैन्युफैक्चरिंग से उनके पास पैसे आए, पैसे से उन्होंने अपना स्टेटस अपडेट किया, स्टेटस अपडेट हुआ, ये एजुकेट हुए, ठीक है, एक कॉमर्शियल क्लास इमर्ज होकर के आई, एक नया ग्रुप इमर्ज होकर आने लगा जिसमें इंडस्ट्रियलिस्ट थे, बिजनेसमैन थे, ठीक है, प्लस प्रोफेशनल्स थे। फिर धीरे धीरे क्या होने लगा, वो एजुकेट हुए, उनकी एक आइडियोलॉजी आई जिसको लिबरल मिडिल क्लास कहा जाता, लिबरलिज्म कहा जाता था। तो वो जो लिबरल, लिबरलिज्म यानी लिबरल आइडियोलॉजी से जो लिबरल मिडिल क्लास थी, उन्होंने क्या किया, जो एरिस्टोक्रेट्स थे उनको अपोज करना शुरू किया कि आपको जो बाय बर्थ प्रिविलेजेस मिले हैं हम उसको अपोज करते हैं, हम उसको नहीं मानते हैं और हमें मार्केट फ्री चाहिए, ठीक है। तो अब इस तरीके से आप देखोगे तो मिडिल क्लास इस तरीके से इमर्ज होकर के आई और अपने पैसों से ये एजुकेट हुए और इन्होंने अपनी बुद्धि का और अपनी क्षमता का इस्तेमाल करके एरिस्टोक्रेट्स को अपोज करना शुरू कर दिया, ठीक। तो अब आगे ये अपोज करके क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो हम अपनी नेक्स्ट video में देखेंगे। तो आज की video में बस इतना ही। I hope आपको जो भी चीज़ें आज मैंने पढ़ाई हैं, जो समझाई हैं, एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, वो आपको अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक, वीडियो अच्छे से समझ में आई है तो भी आप कमेंट कीजिए। वीडियो में कुछ प्रॉब्लम हुई, आपको चीज़ें क्लियर नहीं है, वो टॉपिक जो आपको अच्छे से क्लियर नहीं है, उसके लिए भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। कोशिश करूंगा कि आपके जो भी डाउट्स हैं उनको और अच्छे से अपनी नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर सकूं। ठीक, तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। ठीक, थैंक यू सो मच।